आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही कम ऑयल में बनने वाला गेहूं के आटे का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। इस नाश्ते की खासियत है कि ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और बच्चे हों या बड़े, ये सभी को बहुत पसंद भी आएगा। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल ले लिया है और इसमें एक हम बड़ा साइज़ का कच्चा आलू कद्दूकस कर लेंगे। हमें यहाँ पर कद्दूकस बारीक वाला लेना है, क्योंकि जो हमें आलू के लच्छे बनाने हैं वो बारीक ही चाहिए। तो हमने पूरे आलू को कद्दूकस कर लिया है और आप देख सकते हैं कि जो इसके लच्छे हैं वो बिल्कुल बारीक हैं। और इसमें ऐड करेंगे एक कप गेहूं का आटा, साथ ही हम इसमें आधा कप सूजी ऐड कर लेंगे। अब हम सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो अब हम इसमें एक कप पानी ऐड कर लेंगे। जिस कप से हमने आटा ऐड किया है उसी कप से हम पानी भी डाल रहे हैं और पानी को हम इसमें बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो इनको हमें अच्छे से मिक्स करना है ताकि इनका बैटर एकदम स्मूथ बने, यानी इसमें लम्स भी ना रहे। तो एक कप पानी हम इसमें और ऐड कर रहे हैं। इस तरीके से अभी हमने दो कप पानी इसमें ऐड कर लिया है। तो सारी चीज़ों को हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं तीन से चार बारीक कटी हुई लाल मिर्च, नौ से दस बारीक कटे हुए करी पत्ता डालेंगे, आधा छोटी चम्मच जीरा ऐड करेंगे, एक छोटी चम्मच सफ़ेद वाले तिल डालेंगे और नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। और सभी चीज़ों को हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो हमने इस बैटर में ना सोडा, ना ईनो और ना ही दही का यूज किया है। तो सिर्फ हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं आधा नींबू का रस और नींबू के रस को भी हम इसमें बढ़िया से मिला लेंगे। तो अभी हमारा बैटर थोड़ा सा थिक है, इसलिए हम इसमें एक कप पानी और ऐड कर लेंगे और पानी डालकर हम मिक्सचर को बढ़िया से चला लेंगे। तो टोटल हमने यहाँ पर तीन कप पानी का यूज किया है। तो ध्यान रखिएगा इस बैटर को हमें पतला ही बनाना है। तो अब हम इस बैटर को एक साइड में रख देंगे। तो अब हम इस नाश्ते के साथ खाई जाने वाली एक बढ़िया सी चटनी बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए मिक्सी जार में हम दो टेबल स्पून नारियल का बूरा ऐड करेंगे। इसको हम डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर भी कहते हैं। तीन से चार हरी मिर्च ऐड कर लेंगे। साथ ही हम इसमें ऐड कर रहे हैं दस से बारह करी पत्ता, आधा इंच अदरक का टुकड़ा ऐड कर लेंगे और दो टेबल स्पून हम दही ऐड कर रहे हैं। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। अब हम सभी चीज़ों को पीस लेंगे। तो सभी चीज़ों को हमने बढ़िया से पीस लिया है। तो अब हम एक तड़का पैन लेंगे और इसमें ऐड करेंगे दो छोटी चम्मच शुद्ध देसी घी और घी को हम गर्म कर लेंगे। जब घी हमारा गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच छोटी राई और एक सूखी खड़ी लाल मिर्च को तोड़कर डालेंगे। चार से पाँच करी पत्ता ऐड कर लेंगे। तो तड़का हमारा तैयार है, इसको हम चटनी में डाल लेंगे। ये चटनी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप चाहें तो इसको थोड़ी सी हरी धनिया डालकर भी पीस सकते हैं। तो अब हमने यहाँ पर dosa तवा ले लिया है और इसको हम गर्म कर लेंगे। तो जब तवा हमारा गर्म हो जाए तब हम इसको थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। तो ऑयल को हम पूरे तवे पर लगा लेंगे।
तो अब जो हमने ये बैटर बनाकर तैयार किया था उसको हम बढ़िया से चला लेंगे, क्योंकि सूजी, आटा और आलू हमारे तली में बैठ जाते हैं, इसलिए हमें इनको बढ़िया से चला लेना है। और चलाने के बाद हम इनको तवा पर अच्छे से फैला लेंगे। तो इस बैटर को हमें पूरे तवा पर बढ़िया से फैला लेना है। आप चाहें तो इसको कटोरी की सहायता से भी फैला सकते हैं। और गैस की फ्लेम को हम हाई रखेंगे। एक से दो मिनट के बाद हम देखेंगे कि ये ऊपर से ड्राई लगने लगा है। तब हम ब्रश की सहायता से इस पर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ना लगाएं। अगर आप इसको ज़्यादा क्रिस्पी खाना पसंद करते हैं तो आप इसको इस तरीके से एक बार पलट लें और इसको दूसरी साइड से भी थोड़ा सा सेक लें। तो आप देख सकते हैं कि इसका कलर कितना अच्छा आया और ये देखने में कितना क्रिस्पी लगने लगा है और ये कितने आसानी से बनकर तैयार भी हो जाता है। तो अगर आपको कुछ हल्का फुल्का खाने का मन हो तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये लीजिए, पहले aate ka dosa बनकर तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।